नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका अपना YouTube channel motive happy study पर। सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए एक शानदार नया बुक आया है। जितना भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता है, चाहे वो SSC, railway, Bihar SSC, Bihar police, Bihar दरोगा हो या तो बिहार टीचर, बीपीएससी, इन सभी परीक्षाओं में जो जीके जीएस का प्रश्न आता है वो सभी NCERT class six से ट्वेल्व तक का प्रश्न पूछा जाता है। और इस बुक में क्लास सिक्स से ट्वेल्व तक का NCERT का महत्वपूर्ण प्रश्नों का सब्जेक्ट वाइज शानदार कलेक्शन है। इसलिए आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं और जीके जीएस में शानदार एक्सेलेंट करना चाहते हैं तो इस बुक के सभी प्रश्नों को सिस्टमेटिक ढंग से जानना बेहद ज़रूरी है। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। और एक चीज़ हमेशा याद रखना है कि ना संघर्ष ना तकलीफ तो खाक मज़ा है जीने में, बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है कि लड़कियों के लिए स्कूल खोलने वाले सुधारकों वो उनके क्षेत्र का मिलान करें। ठीक है, तो यानी कि लड़कियों के लिए जो स्कूल कहाँ कहाँ ये सभी ने कहाँ कहाँ खोला था। ठीक है, जैसे ईश्वर चंद्र विद्यासागर ये लड़कियों के लिए स्कूल खोला था कहाँ मालूम? ये खोला था कोलकाता में। ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने कोलकाता में लड़कियों के लिए स्कूल खोला था। ज्योतिबा राव फूले ये खोला था महाराष्ट्र में, लड़कियों के लिए एक स्कूल खोली थी। और आर्य समाज ये खोला था कहाँ? पंजाब में। आर्य समाज लोग के लोगों ने ये पंजाब में लड़कियों के लिए स्कूल खोला था। और भोपाल की बेगम की बात करें तो ये अलीगढ़ में लड़कियों के लिए स्कूल खोला था। तो याद रखना है, है ना, अति महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। ईश्वर चंद्र विद्यासागर कोलकाता में और ज्योति ज्योतिबा राव फूले ये महाराष्ट्र में और आर्य समाज ये पंजाब में और बेगम की महल अलीगढ़ में लड़कियों के लिए स्कूल खोला था। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर इसका डी इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अच्छा अगर बात करें इन सभी के बारे में एक एक महत्वपूर्ण प्रश्न की बात करें तो जैसे ईश्वर चंद्र विद्यासागर विधवा पुनर्विवाह के पक्ष में किसने आंदोलन चलाया था? ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने चलाया था। और ज्योतिबा राव फूले के बारे में एक प्रश्न बात करते हैं कि अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो पूछा जाता है कि सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने किया था? तो ज्योतिबा राव फूले ने किया था। और आर्य समाज की स्थापना किसने किया था? तो दयानंद सरस्वती ने किया था, 1875 में मुंबई में किया था। भोपाल की एक, एक क्वेश्चन अगर बात करते हैं तो इससे प्रश्न बार बार रिपीट होता है कि भोपाल गैस त्रासदी में किस गैस का रिसाव हुआ था? तो मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का रिसाव हुआ था, ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और जो लोग पीछे का क्वेश्चन नहीं देखें वो प्ले लिस्ट में जाकर देख लीजिएगा, है ना। ये सेट का जो बुक है NCERT का, ये पूरा सेट नंबर वन से हम लगातार मतलब कि सीरियल से करा रहे हैं ना, एक भी छोड़ना नहीं है, सीरियल से किया हुआ है। ये क्लास आपका सेवन है, है ना। क्लास सिक्स तक जो वीडियो नहीं देखें वो प्ले लिस्ट में जाकर जरूर देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू में है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला क्या है, ताराबाई शिंदे ने स्त्री पुरुष तुलना नाम की किताब प्रकाशित की। ठीक है, ताराबाई शिंदे ने स्त्री पुरुष तुलना नाम की किताब प्रकाशित की, तो ये सही है। ठीक है, ये पहला कथन सही है। पूछा कि सत्य कथन का चयन करें। फिर पंडिता रमाबाई ने हिंदू धर्म में उपस्थित लगभग सभी जातियों की हिंदू महिलाओं की दुर्दशा पर एक किताब लिखी, ये गलत है, क्योंकि जो पंडिता रमाबाई है ये सभी जातियों की हिंदू महिलाओं की दुर्दशा पर किताब नहीं लिखा था। ये क्या है कि ये उच्च जाति का जो हिंदू महिला थी उस पर है ना, यानी कि देखिए ये पंडिता रमाबाई एक संस्कृत के महान विद्वान थी। पंडिता रमाबाई ऊंची जाति के हिंदू महिलाओं की दुर्दशा पर एक किताब लिखी थी। ठीक है, लेकिन यहाँ लिखा है कि आ, सभी जातियों के लिए, है ना, सभी जातियों की हिंदू महिलाओं के लिए, तो ये नहीं, सिर्फ उच्च जाति के हिंदू महिलाओं के लिए किताब लिखी थी पंडित रमाबाई। ठीक है, और इनका जो पुस्तक का नाम भी था the high caste Hindu women, है ना, the high caste Hindu woman पुस्तक के लेखक कौन है? पंडिता रमाबाई। ठीक है, ऐसे आपको याद रहेगा the high caste Hindu women, यानी कि ये उच्च जाति के लिए हिंदू महिलाओं की दुर्दशा पर किताब लिखा था पंडिता रमाबाई। ठीक है, तो ये गलत हो जाता है, यानी कि एक केवल सही है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? केवल एक इसमें सही है। अब यहाँ दो महत्वपूर्ण प्रश्न और याद रख लेना है। देखिए पहला क्या है, स्त्री पुरुष तुलना नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ताराबाई शिंदे। ठीक है, ये ध्यान रखना है। और एक पुस्तक कौन है? The high caste Hindu women पुस्तक के लेखक कौन है? पंडिता रमाबाई है। ठीक है, ये ध्यान रखना है। और पंडिता रमाबाई ने पुणे में एक विधवा गृह की स्थापना भी किया था, ये भी याद रखना है, है ना। क्वेश्चन अगर पूछ लिया जाए कि पंडिता रमाबाई ने किसकी स्थापना किया था, तो पुणे में एक विधवा गृह की स्थापना किया था। ठीक है, अब ताराबाई रमाबाई इस टाइप के क्वेश्चन है, तो एक आपको ध्यान आ गया होगा मीराबाई, है ना। मीराबाई से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। मीराबाई का जन्म कहाँ हुआ था? तो मीराबाई का जन्म हुआ था कुडकी, जो कि राजस्थान में है। मीराबाई का जन्म कुडकी राजस्थान में हुआ था। और मीराबाई का जन्म कब हुआ था? तो चौदह सौ अंठानवे में कहीं देता है, ठीक है, लेकिन NCERT का में आपको पंद्रह सौ तीन ईस्वी मिलेगा। ठीक है, तो NCERT के अनुसार याद रखना है, रमाबाई ये बी मीराबाई है ना, मीराबाई का जन्म पंद्रह सौ तीन ईस्वी में हुआ था।
और मीराबाई के गुरु का नाम क्या है? तो संत रविदास मीराबाई के गुरु थे। तो इतने सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें याद रखना है। नेक्स्ट है कि बाल विवाह निषेध अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? तो बाल विवाह निषेध अधिनियम ये पारित किया गया था उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है। कब पारित हुआ? उन्नीस सौ उनतीस में। और एक चीज़ ध्यान रखना है कि ईस्वी वाला क्वेश्चन जब भी आएगा तो उससे रिलेटेड अगर और भी कोई घटना हो उसी ईस्वी में तो उसको जोड़ कर पढ़िएगा, ठीक है। इससे क्या होगा, आपको कन्फ्यूजन भी नहीं होगा और याद भी रहेगा, क्योंकि ईस्वी वाला कई प्रश्न आता है तो अगर जोड़ के ऐड करके नहीं पढ़ेंगे रिलेट करके तो क्या कन्फ्यूजन भी हो जाएगा और भूल भी जाइएगा, जल्दी याद भी नहीं रहेगा ईस्वी वाला, ठीक है। तो ध्यान रखना है। जैसे कि बाल विवाह निषेध अधिनियम पारित हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में, अगर उन्नीस सौ उनतीस में और कोई महत्वपूर्ण घटना रिलेट करने करते हैं तो उन्नीस सौ उनतीस में क्या होता, पूर्ण स्वराज्य की मांग कब किया गया था? तो उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में किया था, ठीक है। जो उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है। तो उन्नीस सौ उनतीस में ही पूर्ण स्वराज की मांग किया गया पहली बार, और बाल विवाह निषेध अधिनियम भी पारित हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। अच्छा, बाल विवाह निषेध अधिनियम में इस टाइप के चार पांच प्रश्न आता है तो वो भी याद रखना है। जैसे कि बाल विवाह निषेध हो गया उन्नीस सौ उनतीस, एक आता विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब पारित हुआ था, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है। देखिए इसमें सभी अति महत्वपूर्ण प्रश्न है और जो साथ में हम बताएंगे एक्स्ट्रा फैक्ट्स वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, वो अति महत्वपूर्ण है। आपको हर चीज़, हर पॉइंट, हर क्वेश्चन को ध्यान से सुनना है, नोट करते जाना है, ठीक है। तो याद रखना है। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब पारित हुआ था? अठारह सौ छप्पन में हुआ था, ठीक है। अब रिलेट करते जाना है, याद करते जाना है, यानी सभी याद रखना है। बाल विवाह निषेध अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब पारित हुआ? तो उन्नीस सौ ये अठारह सौ छप्पन, ठीक है। सती प्रथा निवारण अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ था? तो वो होता उन्नीस सौ अठासी में, ठीक है। सती प्रथा निवारण अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ था? उन्नीस सौ अठासी में, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। हालांकि लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को समाप्त कर दिया था, तो ये पहले का है। लेकिन सती प्रथा निवारण अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ भारत में केंद्रीय स्तर पर? तो ये याद रखना है उन्नीस सौ अठासी में, ठीक है। अच्छा, भारत में दास प्रथा को किस वर्ष अवैध घोषित किया गया? तो अठारह सौ तैंतालीस में दास प्रथा को अवैध घोषित किया गया था अठारह सौ तैंतालीस में। और अठारह सौ तैंतालीस में जब दास प्रथा को अवैध घोषित किया गया था, इस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड एलन बरो था, है ना, एलन बरो, ये याद रखना है। देखिए एक बार फिर समझिए ईस्वी वाला सारा चीज़ें। बाल विवाह निषेध अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है। और विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब पारित हुआ? अठारह सौ छप्पन में। सती प्रथा निवारण अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ था? तो उन्नीस सौ अठासी में, ठीक है। और दास प्रथा को किस वर्ष अवैध घोषित किया गया था? तो 1843 में, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जाति उन्मूलन के लिए काम करने के लिए परमहंस मंडली का गठन किस वर्ष किया गया था? तो जाति उन्मूलन के लिए काम करने के लिए परमहंस मंडली का गठन किस वर्ष किया गया था? तो 1840 में किया गया था, ठीक है। कब किया गया था? 1840 में। अब एक अति महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ भी नोट रखना है कि परमहंस मंडली की गठन जो है वो किस लिए किया गया, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ऑप्शन में दे देगा आपको, है ना। या तो ऐसे पूछ लेगा परमहंस मंडली डैश के लिए गठन किया गया था, किसके लिए, ऑप्शन में दे देगा आपको बाल विवाह समाप्त करने के लिए, या सती प्रथा को समाप्त करने के लिए, दास प्रथा को समाप्त करने के लिए, या तो जाति उन्मूलन के लिए। तो याद रखना है परमहंस मंडली जाति उन्मूलन के लिए ये परमहंस मंडली का गठन किया गया था। कब? 1840 में किया था, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। और ये इसका गठन हुआ था कहाँ? मुंबई में हुआ था, ठीक है। अच्छा, परमहंस मंडली की स्थापना किसने किया था? तो वो किया था दादोबा पांडुरंग और दुर्गाराम मेहता ने, है ना। दादोबा पांडुरंग और दुर्गा मेहता, ये ये दोनों नाम याद रखना है। परमहंस मंडली की स्थापना दादोबा पांडुरंग और दुर्गाराम मेहता ने किया था, ठीक है। अच्छा, ये जो परमहंस है, परमहंस से रिलेटेड एक क्वेश्चन और भी आता है ना कि रामकृष्ण परमहंस ये किसके गुरु थे? तो स्वामी विवेकानंद के गुरु थे रामकृष्ण परमहंस, ठीक है। और रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने किया था? तो स्वामी विवेकानंद ने किया था, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट है, जाति सुधार आंदोलन के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। तो इसमें पूछा है कि सत्य कथन का चयन करें जाति सुधार आंदोलन के संबंध में। तो पहला क्या है, सतनामी आंदोलन की शुरुआत घासीदास ने पश्चिम भारत में किया, ठीक है। तो ये पूछा सत्य कथन के बारे में पूछा, ठीक है। तो पहला क्या है, सतनामी आंदोलन की शुरुआत घासीदास ने पश्चिमी भारत में की, तो ये गलत है। कैसे मालूम कि जो सतनामी आंदोलन की शुरुआत घासीदास ने ये पश्चिम भारत में नहीं बल्कि मध्य भारत में किया था, ठीक है। ये याद रखना है, मध्य भारत में किया था। अब इसे याद कैसे रखना है, आपको याद भी रहे। देखिए घासीदास से आपको याद होगा, आप कुछ दिन पहले पढ़े होंगे कि गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व, जो कि तिरपनवा टाइगर रिजर्व बना था, गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व, ये कहाँ पर है मालूम? ये छत्तीसगढ़ में है। तिरपनवा टाइगर रिजर्व बना था गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व कहाँ है? छत्तीसगढ़ में। तो पहले इसको याद रखिए, अगर टाइगर रिजर्व भी पूछ लिया जाए गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व या तो राष्ट्रीय उद्यान ये कहाँ है, तो छत्तीसगढ़ में है। तो इसे याद कैसे रखना है, देखिए गुरु घासीदास और कहाँ है, गढ़, छत्तीसगढ़ में।
तो ऐसे बोलते ना कि कई लोग बोलते हैं ना कि अगर गांव जाइएगा ना तो बोलेगा कि पटना में पढ़ा है कि घास गढ़ है, ठीक है, पटना में पढ़ा है कि घास गढ़ है, घास से हो गया घासीदास, गढ़ है यानी छत्तीसगढ़। अगर यहाँ लिखेंगे तो क्या होगा, छत्तीसगढ़, ठीक है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, है ना, पटनमा में पढ़ा है कि घास गढ़ा है, यानी कि घासीदास कहाँ है, गढ़ यानी छत्तीसगढ़ में, गढ़ा यानी छत्तीसगढ़ में। तो घासीदास क्या हो गया, छत्तीसगढ़ में है। अब छत्तीसगढ़ में और मध्य प्रदेश ये सब क्या आता है, मध्य भारत में आता है। तो इसलिए यहाँ जो लिखा था कि गुरु घासीदास पश्चिम भारत में की सतनामी आंदोलन, ये गलत था, ठीक है। ये क्या मध्य भारत में किया था, ठीक है। तो यहाँ से दो क्वेश्चन भी याद रहेगा आपको, छत्तीसगढ़ में है ये घासीदास छत्तीसगढ़ में, और घासीदास ने कहाँ, मध्य भारत में सतनामी आंदोलन की शुरुआत किया था, तो ये गलत हो जाता है, ठीक है। फिर दूसरा क्या है कि पूर्वी बंगाल में हीरादास ठाकुर के मतुआ पंथ ने चंडाल काश्तकारों के बीच काम किया, तो ये सही है, ठीक है। पूर्वी बंगाल में हीरादास ठाकुर के मतुआ पंथ ने चंडाल काश्तकारों के बीच काम किया था, ये सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा क्या, ऑप्शन नंबर ये दो है सही, तो यानी केवल दो इसका करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि ओरु जाति ओरु मतम ओरु देवम मनुष्यानु, यानी कि मानवता की एक जाति एक धर्म और एक ईश्वर, यह कथन किसका है? तो ये कथन है किसका, श्री नारायण गुरु का, है ना। श्री नारायण गुरु ने कहा था कि मानवता की एक जाति एक धर्म और एक ईश्वर है, किसका है, श्री नारायण गुरु का है, ठीक है। ये ध्यान रखना है। श्री नारायण गुरु का जन्म कब हुआ था? तो अठारह सौ छप्पन में हुआ था। अठारह सौ छप्पन में हुआ था श्री नारायण गुरु का जन्म। जब विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब पारित हुआ था? तो अठारह सौ छप्पन में ही पारित हुआ था, ठीक है। और इनका जन्म कहाँ हुआ था? केरल के तिरुवनंतपुरम में हुआ था, श्री नारायण गुरु का जन्म हुआ था, ठीक है, ये ध्यान रखना है। ज्योतिबा फूले की बात करें तो सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने किया था? ज्योतिबा राव फूले ने किया था। सावित्रीबाई फूले की बात करें तो एक अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ से पूछा जाता है कि भारत की प्रथम महिला शिक्षिका कौन थे? तो ये सावित्रीबाई फूले ही थी, है ना। सावित्रीबाई फूले ही थी भारत की प्रथम महिला शिक्षिका। किसे कहा जाता है, किसे माना जाता है? तो सावित्रीबाई फूले को। और हीरादास ठाकुर की बात करें तो हीरादास ठाकुर के बारे में यहाँ पर देखिए क्या था कि हीरादास ठाकुर के मतुआ पंथ के चंडाल काश्तकारों के बीच काम किया था पूर्वी बंगाल में, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो श्री नारायण गुरु इसका आंसर हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुलामगिरी पुस्तक की रचना ज्योतिबा राव फूले ने किस वर्ष की थी? तो गुलामगिरी पुस्तक के लेखकों ने ज्योतिबा राव फूले है, और किस वर्ष इसकी रचना किया था? तो 1873 में किया था। ठीक है, 1873 में ज्योतिबा राव फूले ने गुलामगिरी पुस्तक की रचना किया और सत्य शोधक समाज की स्थापना भी ज्योतिबा राव फूले ने किया था और 1873 में ही किया था। ठीक है, यहाँ से काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने किया था? तो ज्योतिबा राव फूले ने किया था। कब? 1873 में किया था। और गुलामगिरी पुस्तक की रचना भी 1873 में किया था। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। और जो ज्योतिबा राव फूले की बात करें, और इसी तरह एक कौन थी? सावित्रीबाई फूले, तो वो भारत की प्रथम महिला शिक्षिका थी। ठीक है, ये ध्यान रखना है। अच्छा, एक पुस्तक और है इनका, किसान का कोड़ा पुस्तक के लेखक कौन है? तो ज्योतिबा फूले है। किसान का कोड़ा पुस्तक के लेखक कौन है? ज्योतिबा फूले है। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। अच्छा, यहाँ बात करते हैं इस पर, अगर इससे अगर क्वेश्चन याद करें तो कौन सा क्वेश्चन यहाँ बन सकता है? तो भारत में पहली बार जनगणना कब हुआ था? तो 1872 में हुआ था, लॉर्ड मेयो के समय। 1875 की बात करें तो 1875 में क्या हुआ था? आर्य समाज की स्थापना 1875 में हुआ था, दयानंद सरस्वती ने किया था। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, देखिए पढ़ने का शानदार तरीका ये होता है, जब भी आपके सामने कोई क्वेश्चन आए तो उससे रिलेटेड जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं वो सभी को एक साथ रिवीजन करें। ठीक है, कन्फ्यूजन वाला जो प्रश्न है वो प्रश्न एक साथ देखना चाहिए हमेशा। इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि प्रार्थना समाज की स्थापना कब की गई थी? तो प्रार्थना समाज की स्थापना कब हुआ था? तो प्रार्थना समाज की स्थापना 1867 में हुआ था। ठीक है, प्रार्थना समाज की स्थापना 1867 में हुआ था। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है, प्रार्थना समाज की स्थापना 1867 में हुआ था। तो इस टाइप का प्रश्न पूछा जाता है, तो जो भी महत्वपूर्ण है वो सबका यहाँ पर एक साथ देखते हैं। ठीक है, जैसे कि प्रार्थना समाज की स्थापना हो गया 1867 में। ठीक है, और बात करते हैं आर्य समाज की स्थापना कब हुआ था? तो आर्य समाज की स्थापना हुआ था 1875 में। ब्राह्मण समाज की स्थापना कब हुआ था? तो 1828 में। ठीक है, और सत्य शोधक समाज की स्थापना कब हुआ था? तो 1873 में। ठीक है, सत्य शोधक समाज की स्थापना 1873 में हुआ था। अगर सीरियल से बात कर, सीरियल से अगर बात करें तो सबसे पहले इसमें कौन आ जाएगा? अ, सबसे पहले ब्राह्मण समाज की स्थापना हुआ था, ठीक है, 1828 में ब्राह्मण समाज की स्थापना, और फिर प्रार्थना समाज की स्थापना 1867 में, प्रार्थना समाज की स्थापना 1867 में, फिर आएगा आपका सत्य शोधक समाज की स्थापना हुआ था 1873 में, सत्य शोधक समाज की स्थापना 1873 में। और फिर है आर्य समाज की स्थापना 1875 में। तो सभी याद रखना है आपको, ठीक है। तो एक बार फिर समझिए, ब्राह्मण समाज की स्थापना कब हुआ? 1828 में। फिर प्रार्थना समाज की अठारह सौ सड़सठ में, सत्य शोधक समाज का 1873 में, और आर्य समाज की स्थापना 1875 में हुआ था, ठीक है। और इसका स्थापना किसने किया था यह भी प्रश्न पूछा जाता है, तो यह भी याद रखना है आपको, ठीक है। अगर याद है तो ठीक है, यहाँ पर एक बार रिवीजन करते हैं। प्रार्थना समाज की स्थापना किसने किया था? आत्माराम पांडुरंग। प्रार्थना समाज की स्थापना किसने किया था? आत्माराम पांडुरंग ने किया था। ब्राह्मण समाज के संस्थापक कौन है? राजा राम मोहन राय। सत्य शोधक समाज के ज्योतिबा फूले। आर्य समाज के संस्थापक दयानंद सरस्वती हैं। नेक्स्ट है कि भारत में आर्म्स एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था? तो भारत में आर्म्स एक्ट पारित किया गया था कब? तो 1878 में, ठीक है, 1878 में आर्म्स एक्ट पारित किया गया था। अब क्या बताएं कि अगर एसपी वाला को क्वेश्चन आए तो उससे रिलेट कर लेना है, कोई और अति महत्वपूर्ण अगर घटना हुआ है तो उसको रिलेट करना है, ताकि आपको दोनों याद रहेगा और याद रहेगा रिलेट करने से, ठीक है, और कन्फ्यूजन भी नहीं होगा। तो आर्म्स एक्ट भारत में पारित हुआ था 1878 में। 1878 में ही एक महत्वपूर्ण घटना है, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को कब पारित किया गया था? तो 1878 में ही। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट कब पारित हुआ था? 1878 में ही लॉर्ड लिटन ने पारित किया था। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को लागू किया था लॉर्ड लिटन ने। फिर बाद में इसको निरस्त कर दिया था अठारह में रिपन द्वारा, लॉर्ड रिपन द्वारा इसे अठारह में समाप्त कर दिया गया था, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। और बात करते हैं यहाँ 1875 से आपको याद ही है आर्य समाज की स्थापना हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इल्बर्ट बिल लागू करने के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो इल्बर्ट बिल के बारे में पूछा है और इसमें पूछा है कि सत्य कथन का चयन करें। तो पहला कथन क्या है कि अठारह में सरकार ने इल्बर्ट बिल लागू करने का प्रयास किया, तो ये सही है, ठीक है। अठारह में ही इल्बर्ट बिल जो है, इल्बर्ट विधेयक लागू किया गया था अठारह में। दूसरा क्या है कि इस बिल के जरिए भारतीय अखबारों पर प्रतिबंध लगाने का प्रयास किया, ये गलत है ना। भारतीय अखबारों पर प्रतिबंध लगाने का प्रयास इस बिल में नहीं किया गया था, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? केवल एक होगा, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा, सत्य कथन पूछा है तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। अब बात करते हैं, देखिए इल्बर्ट विधेयक के बारे में पूछा जाता है कि इल्बर्ट विधेयक कब लागू हुआ, तो अठारह सौ तिरासी में लागू हुआ था। किसने किया था? लॉर्ड रिपन ने किया था, ठीक है। याद रखना है लॉर्ड रिपन का कार्यकाल कब से कब तक था मालूम? 1880 से चौरासी। और इस दौरान दो तीन इंपॉर्टेंट घटना हुआ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में पूछा जाता है, है ना। 1880 के दौरान 80 से चौरासी लॉर्ड रिपन का कार्यकाल था, ठीक है। तो इसमें पूछा जाता है कि नियमित जनगणना यानी कि दशकीय जनगणना की शुरुआत कब हुआ था? तो अठारह सौ इक्यासी में हुआ था रिपन के समय, ठीक है। भारत में पहला कारखाना अधिनियम कब पारित हुआ था? तो अठारह सौ इक्यासी में ही पारित हुआ था लॉर्ड रिपन के समय। और अठारह सौ बिरासी में हुआ था वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को समाप्त कर दिया गया था लॉर्ड रिपन द्वारा ही। और इल्बर्ट विधेयक पारित हुआ था, लागू हुआ था कब? अठारह सौ तिरासी में, ठीक है। तो ये सारे अति महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखना है। नेक्स्ट है कि कांग्रेस के स्थापना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, ठीक। कांग्रेस की स्थापना के बारे में, कांग्रेस के बारे में निम्नलिखित कथन में पूछा, सत्य कथन का चयन करें। तो पहला क्या है कि अठारह सौ पचासी में देश भर के बहत्तर प्रतिनिधियों ने मुंबई में सभा करके भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना का फैसला लिया, ये सही है। दूसरा क्या है, संगठन के प्रारंभिक नेता दादा भाई नौरोजी ब्रिटिश संसद के सदस्य रह चुके हैं, ये सही है। सेवानिवृत्त ब्रिटिश अफसर ए ओ ह्यूम की कांग्रेस की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका थी, ये भी सही है ना। कांग्रेस की जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना ए ओ ह्यूम ने ही किया था, यानी कि तीनों इसका सही है। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? Option number D, one two three तीनों सही है, ठीक है। अब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का चैप्टर से जितना भी अति महत्वपूर्ण प्रश्न आता है वो सभी प्रश्न यहाँ पर बताते हैं, आप ध्यान से सिर्फ सुनिए, ठीक है। देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुआ था? अठारह सौ पचासी में हुआ था, ठीक है। और किसने किया था? ए ओ ह्यूम ने किया था। उस समय वायसराय कौन था? तो भारत का वायसराय था लॉर्ड डफरिन, है ना। लॉर्ड डफरिन का कार्यकाल ही था अठारह सौ चौरासी से अठारह सौ अठासी तक था। तो इसी दौरान अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना ए ओ ह्यूम ने किया था। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो प्रथम अध्यक्ष था डब्ल्यू सी बनर्जी, जो कि अठारह सौ पचासी में प्रथम अधिवेशन हुआ था, उसका अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी था। और ये कहाँ हुआ था प्रथम अधिवेशन? बॉम्बे में हुआ था, ठीक है। दूसरा अधिवेशन की बात करें तो ये अठारह सौ छियासी में कोलकाता में हुआ था और इसका अध्यक्ष दादा भाई नेहरू था, दूसरा अधिवेशन का अध्यक्ष। तीसरा अधिवेशन अठारह सौ सतासी में मद्रास में हुआ था, इसका अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे। और बदरुद्दीन तैयब जी से काफ़ी बार कई क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है उसका पहला मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो बदरुद्दीन तैयब जी थे, ठीक है। अच्छा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अंग्रेज अध्यक्ष कौन था? तो जॉर्ज यूले था, ठीक है, ये ध्यान रखना है। भारत की, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो वो थी एनी बेसेंट। राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी। कब बनी थी? उन्नीस सौ सत्रह के कोलकाता अधिवेशन में। अगर पूछे कि कांग्रेस का पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? देखिए पहली महिला अध्यक्ष तो एनी बेसेंट है, लेकिन पहली भारतीय महिला अध्यक्ष पूछ दे तो वो थी सरोजिनी नायडू। कब बनी थी? 1925 के कानपुर अधिवेशन में, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। अच्छा, गांधी जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कितनी बार बने? तो ये मात्र एक बार बने थे, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष गांधी जी मात्र एक बार बने थे 1924 के बेलगांव अधिवेशन में, ठीक है, बेलगांव का कर्नाटक में। तो 1924 के कर्नाटक के बेलगांव अधिवेशन में एकमात्र बार अध्यक्ष बने थे गांधी जी, ठीक है। अच्छा, कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन जो गांव में हुआ था वो कब हुआ था और कहाँ हुआ था? तो 1937 में हुआ था। पहला गांव में अधिवेशन जो हुआ था 1937 में फैजपुर अधिवेशन, फैजपुर महाराष्ट्र में है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। अच्छा, स्वतंत्रता के समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? तो आचार्य जे बी कृपलानी था, ठीक है। तो ये सारे अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, सारे एक भी इसमें मिस नहीं किया जा सकता, सभी को रट के रखना है, एग्जाम में हमेशा आपका काम आते रहता है, ठीक है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वराज की मांग सर्वप्रथम किसने की थी? तो स्वराज की मांग सर्वप्रथम किया था गरमपंथियों ने, ठीक है, याद रखना है। स्वराज की मांग सर्वप्रथम किसने किया था? गरमपंथियों ने, ठीक है। देखिए 1907 में क्या हुआ था, कांग्रेस का विभाजन हो गया था। पहली बार कांग्रेस का विभाजन 1907 के सूरत अधिवेशन में हुआ था और दो दल में बट गया था, गरम दल और नरम दल, ठीक है। तो गरमपंथी दल का नेता कौन थे ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, नरम दल के नेता के प्रमुख नेता कौन थे ये भी पूछा जाता है। तो याद रखना है, गरमपंथी दल के प्रमुख नेता थे लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पॉल। इसे याद रखना कैसे, लाल बाल पाल, लाल से हो गया लाला लाजपत राय, बाल से बाल गंगाधर तिलक, पाल से बिपिन चंद्र पॉल, ये गरम दल के प्रमुख नेता थे। नरम दल के प्रमुख नेता कौन थे? दादा भाई नौरोजी और उमेश चंद्र बनर्जी, फिरोज शाह मेहता, ये सभी नरम दल के नेता थे, ठीक है, याद रखना है। अच्छा, स्वराज की मांग की बात यहाँ किया तो याद रखना है, पूर्ण स्वराज की मांग पहली बार कब किया गया था? तो उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में उस उनका अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें याद रखना है। नेक्स्ट है कि अंग्रेजों ने बंगाल विभाजन के पीछे क्या तर्क दिया? तो अंग्रेजों ने बंगाल विभाजन के बारे में ये तर्क दिया था कि बंगाल विभाजन इसलिए किया गया कि प्रशासनिक सुविधा के लिए, है ना, प्रशासनिक सुविधा के लिए बंगाल विभाजन किया गया, ये अंग्रेजों ने तर्क दिया था, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। अब बंगाल विभाजन की बात आई, यहाँ से कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे बंगाल विभाजन किसके समय हुआ था? तो उस समय वायसराय कौन था? लॉर्ड कर्जन था, है ना। 1905 में हुआ था बंगाल विभाजन और लॉर्ड कर्जन का कार्यकाल था जो था 1899 से 1905 तक था, ठीक है। तो लॉर्ड कर्जन बंगाल विभाजन के समय वायसराय था। बंगाल विभाजन को बंगभंग बंग भंग के नाम से भी जाना जाता है, ये ध्यान रखना है। और बंग भंग आंदोलन कब हुआ था? 1905 में हुआ था। किसने बंगाल विभाजन के विरुद्ध आंदोलन का नेतृत्व किया था? क्वेश्चन ये पूछा जाता है किसने बंगाल विभाजन के विरुद्ध आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने किया था, ठीक है। और बंगाल विभाजन के बाद कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? तो स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ था बंगाल विभाजन के बाद 1905 में ही। बंगाल विभाजन के बाद कौन सा आंदोलन शुरू हुआ? स्वदेशी आंदोलन 1905 में हुआ था। तो बंगाल विभाजन को रद्द किसने किया था? तो लॉर्ड हार्डिंग ने किया था 1911 में बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया था। लॉर्ड हार्डिंग का कार्यकाल था 1910 से 16 तक था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें याद रखना है। नेक्स्ट है 1917 में घटित रूसी क्रांति के प्रमुख रूप से कौन से विचार निकालकर संपूर्ण विश्व में फैले? तो 1917 में घटित रूसी क्रांति से प्रमुख रूप से कौन से विचार निकालकर संपूर्ण विश्व में फैले? तो समाजवाद का विचार। समाजवाद का विचार रूसी क्रांति से प्रमुख रूप से ये विचार निकलकर संपूर्ण विश्व में फैला था। क्या? समाजवाद का विचार, ठीक है। अब ये क्रांति से मालूम क्वेश्चन पूछा जाता है, विश्व के इतिहास से जब क्वेश्चन आता है तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि रूसी क्रांति कब हुआ था। बस डायरेक्ट ये क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, रूसी क्रांति कब हुआ था? तो 1917 में हुआ था, ये याद रखना है, ठीक है। और फ्रांसीसी क्रांति कब हुआ था? तो सत्रह सौ नवासी में हुआ था। फ्रांसीसी क्रांति सत्रह सौ नवासी में हुआ था। चीनी क्रांति की शुरुआत कब हुआ था? 1911 में हुआ था, ठीक है। ये ईस्वी याद हो गया। देखिए रूसी क्रांति 1917, फ्रांसीसी क्रांति उन्नीस सत्रह सौ नवासी और चीनी क्रांति 1911 में, ठीक है। अब इसके जनक कौन थे ये पूछा जाएगा आपसे, ठीक है। रूसी क्रांति के जनक कौन थे? तो लेनिन थे। रूसी क्रांति के जनक कौन थे? व्लादिमीर लेनिन। तो याद रखना सिर्फ लेनिन है ना। रूसी क्रांति के जनक लेनिन थे। फ्रांसीसी क्रांति के जनक कौन थे? तो जीन जैक्स रूसो, फ्रांसीसी रूसो। फ्रांसीसी क्रांति के जनक कौन थे? जीन जैक्स रूसो थे। और चीनी क्रांति के जनक कौन थे? तो सनयात सेन थे। याद रखना है, चीनी क्रांति के जनक कौन थे? सनयात सेन, ठीक है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें याद रखना है आपको। नेक्स्ट है 1919 के बाद राष्ट्रीय आंदोलन में जन भागीदारी बढ़ाने के निम्नलिखित कारण थे। तो 1919 के बाद राष्ट्रीय आंदोलन में जन भागीदारी बढ़ाने के निम्नलिखित कारण थे। तो वो कौन कौन सा? प्रथम विश्व युद्ध के बाद महंगाई में तेजी से बढ़ोतरी, परिणाम स्वरूप जनता त्रस्त थी, ये सही है। दूसरा क्या है? 1917 के रूसी क्रांति, ये भी सही है। गांधी जी के सत्याग्रह और अहिंसा के विचार, ये भी सही है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अच्छा, प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था मालूम? प्रथम विश्व युद्ध हुआ था 1914 से 1918 तक। और दूसरा विश्व युद्ध हुआ था उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 तक, ठीक है। अब बात करते हैं कि इसका, अच्छा 1919 में कुछ अति महत्वपूर्ण घटना हुआ, वो सबको एक साथ देखते हैं। जैसे जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? 1919 में। रोलेट एक्ट कब लागू हुआ था? तो 1919 में। खिलाफत आंदोलन शुरू कब हुआ? 1919 में। प्रांतों में द्वैध शासन जो लागू हुआ था भारत सरकार अधिनियम 1919 के तहत, ये कब हुआ था? तो 1919 में ही हुआ था, ठीक है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें याद रखना है। नेक्स्ट है, रोलेट एक्ट के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो रोलेट एक्ट के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला क्या है? यह कानून अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जैसे मूलभूत अधिकारों पर अंकुश लगाने और पुलिस को ज़्यादा अधिकार देने के लिए लागू किया गया था, ठीक है। तो ये सही है, ठीक है, ये सही है कि यह कानून अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जैसे मूलभूत अधिकारों पर अंकुश लगाने और पुलिस को ज़्यादा अधिकार देने का ये देने के लिए लागू किया गया था। रोलेट एक्ट के विरुद्ध में शुरू किया गया रोलेट सत्याग्रह ब्रिटिश सरकार के खिलाफ पहला अखिल भारतीय संघर्ष था, ये भी सही है, ठीक है। रोलेट एक्ट के विरुद्ध में शुरू किया गया रोलेट सत्याग्रह ब्रिटिश सरकार के खिलाफ पहला अखिल सत भारतीय संघर्ष था। तो ये दोनों इसका सही है। तो सत्य कथन पूछा है तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वन और टू दोनों, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और रोलेट एक्ट को मालूम क्या कहा जाता है? रोलेट एक्ट को ही बिना वकील, बिना दलील और बिना अपील का कानून कहा जाता है, ठीक है। और लॉर्ड चेम्सफोर्ड का कार्यकाल कब से कब तक था मालूम? लॉर्ड चेम्सफोर्ड का कार्यकाल 1916 से 1921 तक था, ठीक है। ये 1916 से 1921 तक भारत के वायसराय थे लॉर्ड चेम्सफोर्ड। नेक्स्ट है 67 है, असहयोग आंदोलन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो असहयोग आंदोलन के बारे में विचार करना है और इसमें पूछा कि सत्य कथन का चयन करें। तो पहला क्या है? यह खिलाफत आंदोलन के बाद प्रारंभ हुआ, फिर दोनों को एक साथ जोड़ा गया, ठीक है। असहयोग आंदोलन जो है ये खिलाफत आंदोलन के बाद प्रारंभ हुआ था, फिर दोनों को एक साथ जोड़ दिया गया, ये सही है। दूसरा क्या, असहयोग आंदोलन की मुख्य मांग स्वराज थी, ये भी सही है। इसमें बड़ी मात्रा में सरकारी संस्थाओं का बहिष्कार किया गया और उपाधियां लौटा लौट लौटा दी गई थी और विदेशी कपड़ों की होली जलाई गई, ये भी सही है, ठीक है। यहाँ चलाई लिख दिया लेकिन होली जलाई गई, ठीक है, तो ये भी सही है, यानी इसका करेक्ट आंसर है तीनों सही है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा।
ठीक है, अब यहाँ पर क्या है, कुछ अति महत्वपूर्ण जैसे कि असहयोग आंदोलन है, कब हुआ था ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो कुछ अति महत्वपूर्ण है जो कतई जहर प्रश्न है वो सभी यहाँ पर एक साथ रिवीजन करते हैं, कौन कौन सा आंदोलन कब हुआ था। जैसे असहयोग आंदोलन कब हुआ था, 1920 में हुआ था। चौरी चौरा कांड कब हुआ था, 1922 में हुआ था। ठीक है, और साइमन कमीशन भारत कब आया था, 1928 में हुआ था। पूर्ण स्वराज की मांग कब किया गया था, 1929 में लाहौर अधिवेशन में। और सविनय अवज्ञा आंदोलन कब हुआ था, 1930 में हुआ था। कराची अधिवेशन कब हुआ था, 1931 में हुआ था कराची अधिवेशन। और गांधी इरविन समझौता भी 1931 में हुआ था। पूना पैक्ट कब हुआ था, तो 1932 में हुआ था। अगस्त प्रस्ताव कब लाया गया, 1940 में अगस्त प्रस्ताव। फिर है क्या, क्रिप्स मिशन भारत कब आया था, तो 1942 में। भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था, 1942 में हुआ था। कैबिनेट मिशन भारत कब आया था, 1946 में। और भारत आज़ाद हो गया था 15 अगस्त 1947 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब में सिखों के अकाली आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो पंजाब में सिखों का अकाली आंदोलन का मुख्य उद्देश्य था कि अंग्रेजों की सहायता से गुरुद्वारा में जमे बैठे भ्रष्ट महंतों को हटाना। ठीक है, तो इसका आंसर ये सही है कि पंजाब में सिखों के अकाली आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था कि अंग्रेजों की सहायता से गुरुद्वारा में जमे बैठे भ्रष्ट महंतों को हटाना, इसका मुख्य उद्देश्य था। ठीक है, अच्छा सिख धर्म की बात आई यहाँ, सिख धर्म की स्थापना किसने किया था? तो सिख धर्म का संस्थापक थे गुरु नानक देव। गुरु नानक देव का जन्म कब हुआ? चौदह सौ उनहत्तर में हुआ था। कहाँ? तलवंडी में, जो कि अभी पाकिस्तान में है। तलवंडी को ननकाना साहेब के नाम से जाना जाता है। और गुरु गोविंद सिंह का जन्म, जो कि सिख गुरु के दसवें गुरु थे, ये गुरु गोविंद सिंह का जन्म कब हुआ था? सोलह सौ छियासठ में, ये वन ट्रिपल सिक्स। और कहाँ हुआ था? पटना सिटी में हुआ था। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ उनतीस में पारित पूर्ण स्वराज मांग, पूर्ण स्वराज प्रस्ताव से निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो इसमें फिर पूछा है सत्य कथन बताएं। तो पहला क्या है, सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता में यह प्रस्ताव पारित किया गया, ये गलत है, क्योंकि उन्नीस सौ उनतीस का जो लाहौर अधिवेशन था उसमें पूर्ण स्वराज की मांग किया गया था और इसका जो प्रस्ताव पारित किया गया था किसकी अध्यक्षता में? तो जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में। उन्नीस सौ उनतीस का लाहौर अधिवेशन में कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है। तो ये गलत दिया हुआ है, सुभाष चंद्र बोस यहाँ गलत है। फिर क्या, इस प्रस्ताव के आधार पर 26 नवंबर 1930 को पूरे देश में स्वतंत्रता दिवस मनाया गया, ये गलत है। इस प्रस्ताव के आधार पर 26 नवंबर नहीं बल्कि 26 जनवरी होगा, है ना, 26 जनवरी 1930 को पूरे देश में स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, ना तो एक ना ही दो इसका सही है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो स्वतंत्रता दिवस पूरे देश में कब मनाया गया? 26 जनवरी 1930 को। नेक्स्ट है कि भगत सिंह के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो पहला क्या है, भगत सिंह ने वर्ष 1924 को दिल्ली स्थित फिरोजशाह कोटला में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की, ये गलत है, क्योंकि जो भगत सिंह ने 1924 में नहीं बल्कि कब किया था, 1928 में किया था, है ना। भगत सिंह ने 1928 को दिल्ली स्थित फिरोजशाह कोटला में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की, ये सही है ना, यानी कि 1928 में, लेकिन उन्नीस सौ यहाँ चौबीस लिख दिया तो ये गलत हो जाता है। फिर दूसरा क्या है, 17 दिसंबर 1928 को अपने साथियों के साथ सॉन्डर्स नामक पुलिस अफसर की हत्या की, ये सही है ना, सॉन्डर्स की हत्या भगत सिंह ने किया था, ये सही है। फिर क्या है, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में केंद्रीय विधानसभा में बम फेंका था, ये भी सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, दो और तीन इसका सही है, ठीक है, दो और तीन, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। अब भगत सिंह के बारे में कुछ समझते हैं। जैसे भगत सिंह ने 1928 में तो फिरोज शाह कोटला में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना किया, तो ये ध्यान रखना है। अच्छा, सेंट्रल असेंबली में बम किसने फेंका था, तो भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने फेंका था। भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी कब दिया गया था, तेईस मार्च 1931 को, ठीक है। भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को फांसी दिया गया था तेईस मार्च 1931 को। और भगत सिंह का जन्म कब हुआ था, 28 सितंबर 1907 को बंगा गांव में हुआ था। बंगा गांव, ये ध्यान रखना है, पाकिस्तान के बंगा गांव में हुआ था। भगत सिंह का जन्म 28 सितंबर 1907 को बंगा गांव में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सत्य कथन का चयन करें। तो पहला क्या, 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में प्रांतीय स्वायत्तता का प्रावधान किया गया था।
ठीक है, तो इसमें पहला क्या कहा गया है कि 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में प्रांतीय स्वायत्तता का प्रावधान किया गया था, तो ये इसका क्या है, ये सही है। ठीक है, और दूसरा क्या है, 1937 में प्रांत विधायकों के चुनाव में कांग्रेस को 11 में से 7 प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बनी थी, ये भी सही है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, 1 और 2 दोनों सत्य है। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अच्छा, इसमें एक दो पॉइंट को याद रख सकते हैं आप कि प्रांतों में द्वैत शासन ये लागू कब हुआ था, तो भारत सरकार अधिनियम 1919 के तहत प्रांतों में द्वैत शासन लागू हुआ था। और, और 1935 में ही प्रांतीय द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त कर केंद्र में द्वैत शासन को लागू किया गया था। ठीक है, 1935 में प्रांतीय द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त किया गया और केंद्र में द्वैत शासन लागू किया गया था। ठीक है, तो ये दोनों सही है, ये ठीक है, ये तो ध्यान रखना है। तो दोनों चीज़ें ध्यान रखना है। प्रांतों में द्वैत शासन भारत सरकार अधिनियम 1919 के तहत लागू हुआ था और 1935 में क्या हुआ गया था, प्रांतीय द्वैत शासन को समाप्त कर दिया गया था और केंद्र में ये द्वैत शासन लागू कर दिया गया था। तो इसका आंसर क्या होता है, ऑप्शन नंबर सी हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष मुस्लिम लीग ने स्वतंत्र राज्य की मांग करते हुए एक प्रस्ताव पारित किया? तो ये कब हुआ था मालूम, किस वर्ष मुस्लिम लीग ने, तो 1940 के मुस्लिम लीग अधिवेशन जो हुआ था लाहौर में, उसमें क्या हुआ कि स्वतंत्र राज्य की मांग पहली बार किया गया था। और पूछा जाता है कि किस वर्ष मुस्लिम लीग द्वारा अलग पाकिस्तान की मांग किया गया, तो 1940 में ही। ठीक है, 1940 में ही अलग पाकिस्तान यानी एक स्वतंत्र राज्य की मांग किया था। ठीक है, अच्छा, ये जो 1940 का है लाहौर अधिवेशन जो हुआ था मुस्लिम लीग का लाहौर में, इसका अध्यक्ष कौन था, तो मोहम्मद अली जिन्ना थे। ठीक है, ये ध्यान रखना, मोहम्मद अली जिन्ना थे। अच्छा, पाकिस्तान का नाम सबसे पहले रखा, ठीक है, पाकिस्तान का नाम सबसे पहले किसने दिया था, तो रहमत अली ने दिया था। ठीक है, ये ध्यान रखना है। अच्छा, लखनऊ समझौता, होम रूल लीग की स्थापना, ये दोनों 1916 में हुआ था। ठीक है, 1916 की अगर बात करें तो लखनऊ समझौता और होम रूल लीग की स्थापना 1916 में हुआ था। और पूर्ण स्वराज की मांग 1929 में, और बाल विवाह निषेध अधिनियम भी पारित हुआ था कब, 1929 में ही। ठीक है, ये ध्यान रखना है। और 1937 की बात करें तो 1937 ईस्वी में फैजपुर में कांग्रेस का पहला अधिवेशन हुआ था जो गांव में हुआ था, फैजपुर अधिवेशन उन्नीस सौ सैंतीस, कांग्रेस का पहला अधिवेशन जो कि गांव में हुआ था, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सुभाष चंद्र बोस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो सुभाष चंद्र बोस के बारे में विचार करना है और सत्य कथन का चयन करें। पहला क्या है, वे समाजवादी विचार वाले नेता थे, ये सही है। उन्होंने आज़ाद हिंद फौज का नेतृत्व किया, ये भी सही है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी है ना, एक और दो दोनों सही है, एक और दो दोनों सही है, ठीक है। तो सुभाष चंद्र बोस का जन्म कब हुआ था? सुभाष चंद्र बोस जी का जन्म हुआ था तेईस जनवरी तेईस जनवरी अठारह सौ संतानवे में, ठीक है। तो आपको ये एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है कि पराक्रम दिवस कब मनाया जाता है? तो सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर ही तेईस जनवरी को मनाया जाता है ना, पराक्रम दिवस तेईस जनवरी को मनाया जाता है। और सुभाष चंद्र बोस जी का जन्म जो हुआ था तेईस जनवरी अठारह सौ संतानवे को उड़ीसा के कटक में हुआ था, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। और राष्ट्रीय पराक्रम दिवस तेईस जनवरी को मनाया जाता है। सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस का अध्यक्ष कब बना था? उन्नीस सौ अड़तीस में बना था एक बार, पहली बार त्रिपुरा अधिवेशन में, फिर उन्नीस सौ उनचालीस में, सॉरी उन्नीस सौ अड़तीस का है हरिपुरा अधिवेशन, उन्नीस सौ अड़तीस के हरिपुरा अधिवेशन में कांग्रेस का अध्यक्ष बने थे सुभाष चंद्र बोस जी। और उन्नीस सौ उनचालीस में त्रिपुरी अधिवेशन का अध्यक्ष बने थे। त्रिपुरी कहाँ है? मध्य प्रदेश में है, ठीक है। तो अध्यक्ष बने थे। एक क्वेश्चन ये भी आता है कि सुभाष चंद्र बोस उन्नीस सौ उनचालीस के त्रिपुरी अधिवेशन में किसे हराकर कांग्रेस का अध्यक्ष बने थे? तो पट्टाभी सीतारमैया को हराकर कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। अच्छा, एक प्रसिद्ध कथन है जो क्वेश्चन पूछा जाता है कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये कथन किसका है? ये नारा है सुभाष चंद्र बोस जी का है। नेक्स्ट है, भारतीय इतिहास में दर्ज बर्बर प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मुस्लिम लीग द्वारा कब प्रारंभ किया गया? ठीक है, तो ये प्रारंभ किया गया था कब मालूम? सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियालीस को। सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियालीस को भारतीय इतिहास में दर्ज बर्बर प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मुस्लिम लीग द्वारा कब पारित किया गया? तो सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियालीस को। ठीक है, तो ये ध्यान रखना, सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियालीस को लागू हुआ था। अच्छा, उन्नीस सौ छियालीस से क्वेश्चन और याद रखिए, कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? तो उन्नीस सौ छियालीस में ही आया था। नेक्स्ट है कि मोन-, मोंटेस्क्यू, या तो इसे मोंटेस्क्यू भी कहा जाता है, मोंटेस्क्यू के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला क्या है, इसने the spirit of the laws नामक पुस्तक की रचना की। ठीक है, मोंटेस्क्यू क्या किया, the spirit of the laws नामक पुस्तक की रचना किया था।
और फिर आगे क्या है दूसरा, इस पुस्तक में सत्ता के शक्ति के विभाजन की बात लिखी गई थी, तो ये भी सही है, ठीक है, ये दोनों कथन सही है मोंटेस्क्यू के संबंध में। The spirit of the laws नामक पुस्तक के लेखक कौन है? मोंटेस्क्यू है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। अच्छा, मोंटेस्क्यू कौन थे मालूम? ये फ्रांस के दार्शनिक और उपन्यासकार थे, यानी महान विचारक उपन्यासकार थे मोंटेस्क्यू का, फ्रांस के, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। तो दोस्तों इस तरह से सेट नंबर टू का पचहत्तर महत्वपूर्ण प्रश्न होता है समाप्त, और मिलते हैं आगे के महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। और एक चीज़ हमेशा याद रखना है कि आपकी मुस्कान एक अनमोल खजाना है, इसे छोटी-छोटी बातों में खोने ना दें। पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद दोस्तों।